exercise 2.1 exercise 2.1 में सिर्फ एक question है question 1 the graph of y equal to px are given below for some polynomial px find the number of zeros of px in each case ठीक है आप से कह रहा है आपको कहते रखा है एक graph रखा है y equal to px यहनी एक polynomial है किसमें x में उसमें variable क्या है x है अगर polynomial x variable के पॉर्म में है इसका मतलब जो 0 होंगे वो क्या होंगे x होंगे 0 होते है वो value x की अगर x polynomial है polynomial x variable के पॉर्म में है तब x की वो value जो px पे रखने पे क्या बन जाएगा result आपको 0 मिलेगा px 0 बनने का मतलब px 0 के equal हो जाएगा want y की value क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी तो वो कहलाते है 0 of polynomial x की वो value जो px को क्या करते 0 करते और px किसके equal है y के equal है इसका मतलब y की value क्या हो रही होगी 0 हो जाएगी अगर y की value 0 होगी तो आपको पता ज़ल जाएगा कि वो कौन सी line पे cut कर रहे होंगे बार-बार x-axis पे क्योंकि y कहां पे 0 होता है y हमेशा x-axis पे 0 होता है y की एक मात्र value जो 0 हो जाती है वो होती है x-axis पे इस x-axis पे y की value 0 की यहां पे value किसकी चलती है यहां पे x की value चलती है इधर पे किसकी value चलती है सिर्फ y की तो यहाँ पर क्या 0 होगा, x 0 होगा इधर पर x और y दोनों की value रहती है नहीं यहाँ x 0 होता है, नहीं y 0 होता है x और y दोनों कहाँ 0 होते है origin पर, तो अगर वो कह रहा है 0 जो polynomial ढोटना है किसका, px का, यानि एक variable है, polynomial x की form में, इसका मतलब x की एक ऐसी value, जो क्या दे दे px को 0 बना दे, अकर px 0 बनेगा, तो px तो y के equal है तो y बनेगा 0, y कहाँ पर 0 होता है x axis पर, तो आप इस question को solve करने के लिए, बहुत easily यह देख सकते हैं, क्या जो line है, जो graph बना हुआ है, वो कहीं x axis को cut कर रहा है या नहीं कर रहा है, अगर वो x axis को cut कर रहा है, इसका मतलब x axis पर y की value होती है 0, जितनी जगे है, वो cut करेगा, उतने ही number of 0 जोंगे, तो पहला जो part है, पहले part में आप क्या देख रहे हैं, पहले part में देख रहे हैं जो graph है, वो क्या है x axis के parallel है, जो line parallel है वो कभी x axis को cut नहीं करेगी अगर ये x axis को कभी cut ही नहीं करेगी तो इसमाँ y 0 कभी होई नहीं सकता तो अब इसमाँ पूछा गया है, number of 0's कितने होंगे, तो इस वाले case में number of 0's कितने होंगे, 0 क्योंकि ये कहीं भी x axis को cut नहीं कर रही है ये question बदला भी जा सकता है, बच्चे बहुत रट देते हैं, कि हाँ ये x axis को कितने जगे cut कर रहे है, बच्चे answer ढूणना शुरू कर देते हैं आपको ये ध्यान देना होगा, जो polynomial है, क्या वो x variable के form में है, कभी-कभी question बदल के p of y दिया जाता है और same situation दिये रहेगी आप बस ऐसे counting कर रहे होंगे ठीक है, तो आपको बहले ये confirm कर लेना है जो polynomial है, उसमें जो variable है वो x है, तब आप ये value डोटेंगे कि x को कितनी जगे cut कर रहा है अगर y है, तो आप ultra डोटेंगे कि y को कितनी जगे cut कर रहा है फिलाल यहाँ पर x है, तो आप सिर्फ x को देखेंगे तो x axis को कितनी जगे cut कर रहा है, एक जगे नहीं तो इसमें जो number of 0 होंगे, वो होंगे 0, second case है, second case में graph y axis को भी cut कर रहा है, लेकिन y से हमें कोई value लेने तो है नहीं हमको क्या चाहिए, x axis को x को कितनी जगे cut कर रहा है, x axis को कितनी जगे cut कर रहा है, 1 जगे, तो इसका मतलब यहाँ पर x की यह value क्या दे रही है, result आपको y 0 इसका मतलब number of 0 कितने होंगे second case में 1, ठीक है third case पर बढ़ता है, third case पर x axis एक जगे यहाँ पर cut कर रहा है दूसरी जगे यहाँ पर, तीसरी जगे यहाँ पर इसका मतलब number of 0 कितने होंगे 3, ऐसा ही, fourth part में fourth part में आपको देख रहा है negative x axis को negative positive से को लेना देना नहीं है पस x axis होनी चाहिए, ठीक है तो x axis को यह दो जगे पर cut कर रहा है इसका मतलब number of 0 कितने होंगे 2, ऐसा ही, यहाँ पर count कर सकते है 1, 2, 3, 4 सिर्फ x axis को count करना होता है ना कि y axis हो, आप इसको count नहीं करेंगे ठीक है, y की कोई भी value हो सकती है तो आपको बैस x की वो value ढूटनी है जो px को 0 कर दो तो x की यह value क्या कर रही है px को 0 कर रही है, क्योंकि x axis पर y 0 होता है, यह value, यह value, यह value क्या कर रही है, px को 0 कर रही है इसलिए, कितनी value है यह 1, 2, 3, 4, तो number of 0 इस case में हो जाएंगे, 4 ऐसे इसमें count कर लेते हैं 1, देखिए, टच कर रहा है तो इसको 2 में count मत कर दीजीगा, ठीक है 1, 2, 3, तो number of 0s last case में कितने होंगे, 3 उम्मीद करता हूँ, आपको यह explanation पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा Thank you and have a nice day